आप देख रहे हैं तखल न्यूज नाश्काल में हुँ शेफाली जनादेश में आपका स्वादत है मोदी की लहर नहीं मोदी की सुरामी आ चुकी है 2019 में जनता ने मोदी को एक बार फिर अपनी सराखों पर भिठाया है तमाम सारी बाते तराम सारी अठकले सब पर पाली फियो देख उए नरेन मोदी एक बार फिर पपर सत्ता को कविज हो चुके हैं तमाम सारी बातों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ पैनल में एंचिफ अनुराग उपाध्ध है जी हमारे साथ हैं हमारे सयोग इस्तक्तिम्षर्मा झालति हैं आप दोनों का ही स्वागत हैं सबसे पहले मैं अपने एडिटर-इंचीफ से चर्चा करूगी कि मोधी की जीत क्यों क्यों देखें बोभी की जीत से पेले मोभी की रणनीती को हमें समझना पड़ेगा कि बोभी पेर आखिर मोदी मेजिक है क्या नरेन्ज मोदी है क्या मोदी मोदी के नारे क्यों लगाए जाते है क्या यह कोई event company क्या लोग मोदी सी इतना जुड़े हुए हैं वजए क्या है तमाम सारी चीजे इस तरहे की हैं जिनको लके अभी लोग अनुसनान करेंगे लोग खोजबीन करें अपना चिंतन मनन हारने वाले नहीं करेंगे मौदी क्या मैं जतना समय दूंगा देश के लिए तो उन्होंने एक देश प्रेम के जजबे को जिस तरह से खड़ा किया और आप देखें कि इस दौरान बीच में जो लगाता देश में बम-धमा के सिल्फिलेवार बम-धमा के होते थे उसकी जो किस्टे चला करते थे एक जगे का बम-ध Whew बाद के राष्टवाद पर वोट नरेंद मोधी को मिले हैं तो पाकिस्तां से जो पुलवामा पर उपका की बात हुई और और स्टरीक की बात हुई तो यह वोट पाकिस्तान के खेलाफ मोधी को मिला या मोधी का ज्यादू सब्सक्राइтов देखं की सामर्ण ओडेश में प पाकिस्तान के दो टुकड़े की थे और बंगलादेश मिना के अलग कर दिया था पाकिस्तान के 94,000 सेनिकों ने हमारे सरिंडर किया था उसके बाद बंगलादेश मिना ततकाल इंद्रा गानी ने चुनाओ कर आए उसके बाद वो भारी बहुमद के साथ जीत किया ही तो चीजो की मान में जाके आतंकियों को सबग चिखाये गया था उसके बाद शेफाली जब दूसरी सर्जिकल स्टाइक हुई उस पर सवाल उठाए गए तो जितने सवाल उस सर्जिकल स्टाइक पर उठाए गाया मोदी न उसका लाव लिया और बजबूत हो लिकुल राहुल गांदी सर्जिकल स्टाइक पर सवाल उठाये तमाम सारे नेताओं ने राहुल गांधी के समेथ सर्जिकल स्टाइक की सबूत मांगे थे और मुझे लगता है जो सबूत प्रधान मंतरी नरेन मोदी से मांगे गए थे जनता ने वो सबूत दिये हैं अपने वोट अपना जनादेश देकर क्या लगता है आपको यह जंता ने वोट मोदी को मोदी लहर पढ़ दिये राष्ट वाद पढ़ दिये सर्जिकल स्ट्राइक का जवाब दिया यह जी एस्टी और नोडबंदी जैसे तमाम सारी चीजि़ों को नकार कर वो जी एस्टी नोडबंदी के पाद गुजरात म चनधा पाटी को मिला से हम जी न कह सकते कि जैसि ती से लोग नराज होंगी norडबंदी से लोग नराज होंगे लेकिन उसको लोगोंने इतर नहीं लिया आने ता नहीं लिया मczy। को बीजेपी सरकार को वोड़ दीते है वहां जाके हम पाकिस्तान dari के आतंग वादी को खत्म करते हैं पाकिस्तान के अजार मसूद की पूर्र की कमर तोड़ के रख देते हैं उसके बाद लोगों को लगा कि नहीं यह आदमी है और यह जो कहता है उसके लिए अ कुछ बड़ा हो जाएगा और आपको याद होगा वो बयान अमेरिका के राष्ट पती का कुछ भी बड़ा हो सकता और तुरंद बाद हमने सुबह हमारी आग खुली तो हमने नजारा देखा कि अभिनंदन बस भारत देश आने ही वाले हैं बिल्कुल हमारे साथ हमारे सायोग बहुमत से आके सिंधासन पर बैठ जाएंगे जैसे मैं बोपाल की बात करें तो बोपाल जैसे मैं लोगों से इंटरेक्ट हुआ तो लोगों का बोलना था कि हमने साथवित प्रग्यात को तो ने यह देखिए नेरेद मुदी को बोड़ दिया नेरेद मुदी के राष्ट राष्ट बाद को देखते हुए और विकास ऐसा निये कि नेरेद मुदी में विकास ने दिया नेरेद मुदी प्यम रहते हुए उन्हें बहुत सरे विकास कार किये जिसके बाद से नेरेद मुदी को बैक्फूट में भी जाना पड़ा के उन्होंने बोला कि हां कुस लोग को नुक्सरान हुआ है कुछनों को बड़ी लंबी लंबी लाइनों में जो आम जन्ता उसको खड़ा होना पड़ा उसके बाद से फ्रक बैक्फूट पे बीजेती गई थी लेकिन उसके बाद जो जैसे सार ने कहा कि जो यूपी में रेक्शन हुए जो गुजरात में इलेक जैसे वो कटघर में हमेशा खड़ी रही और उसके बाद भी भारी बहुमत से जीख हासिल की कारण क्या रहा लोगों से मैं इंट्रेक्ट हुआ लोगों को बोलना था कि हम राष्ट्रवाद को बोट कर रहे हैं हम विकास को बोट कर रहे हम साधी प्रद्या प्रग्या को ब एक चीज जो सत्यमा फील्ड में जाते हैं शफएली आप भी लगातार जाते हैं लोगों से मिलते हैं दिग्वेजे सिंग कारेकाल था मद्परदेश में दस साल उनों तो शासन किया उनीस सो तिरांगे से लेके 2003 तक सड़कों की कड़े हो या बिजली का ना होना हो ना हो न प्रफ़ानी की कमी हो विकास के नाम पर कोई काम नहीं होना और सिप करप्शन ये सारी चीजे कही नहीं लोगों के जहन में थी बिलकुल लाइट बिजली का मुद्दा तो सबसे बड़ा था कि लाइट लोगों को अभी तक नहीं बूला थे कि हम लाइट पड़ा ही कर रहे त कि बड़ी रोचक सी स्टूरी थी दिग्वेज सिंग मद्रप्रदेश विदृत मंडल की जो अधिकारी हैं उनको धंका रहे थे कि अगर लाइट गई तो और दिग्वेज सिंग ने ये भी गाता कि कॉंगरे साही बिजली गई ये नारशा बन गया है उस वक्त के पाप दि वोटर से और दिग्विजे सिंग को लेकर बात हुए कि दिग्विजे को बोट क्यों नहीं तो बहुत से ऐसे लोगों से मेरी मुलाकात हुई जो उस वक्त जिनके पिता, मा या बड़े भाई जो बेरोजगार हुए और उनकी बेरोजगारी के करण उनको जिंदी की एक सफ नहीं तो उनकी विवादित बयानों के करण लोग नाराज थे और वो नाराजगी प्रधान मंत्री नरेन मोदी में भी दिखी और उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि साध्वी प्रग्या को मैं दिल से कभी माफ निकर पाऊंगा, अन्राजगी मैं आपसे जाना और एबीबीपी की राज़ी नहीं करते करते मालेगाओं बलास्ट हुआ, सुनी जोशी अत्या कांड हुआ जहा है इनके नाम जुड़े और इनको अभी मालेगाओं बलास्ट माले में कूट में केसे जमानब पे बाहर है, तो उनकी छबी इतनी साफ सुतरी नहीं थी लेकि चुकि एक शब्द का इस्तमाल दिगवेजे सिंग ने कहीं गलती से कर दिया था, वो रिकॉर्ड पे भी आया, अख़वारों में शापा, हिंदू आतंकबाद, हिंदू आतंकबाद ऐसा शब्द था जिसको लेके संग, राश्टी सोयम सिवक संग हमेशा चौकन ना रहा, और उसका जवाब दिगवेजे सिंग को देना था, भूपाल में इस्तिति ये थी कि आलोक संजर अगर चुनाव लड़ते तो साध्वी प्रग्या से भी ज्यादा उनको वोट मिलते है, यह सच्चा ही है, साध्वी प्रग्या को वोट ने मिला है, साध्वी प्रग्या किसी नरेंद मोदी जी बड़े इस्पष्ट वादी है, उन्होंने साफ कहा है, नरेंद मोदी जी हमें देखना पड़ेगा कहां से आते हैं, गुजरास से, गांधी जी को चुनावती नहीं दी जा सकती इस देश में, गांधी जी पूरी दुनिया में जाने जाते हैं, अपने कर गांधी जी आप से गांधी विक्ति नहीं था, गांधी एक विचार था, तो आप विचार को चौनावती नहीं दे सकते हैं, ना तूराम गोड़ से कैसा भी था, हत्यारा था, आपने उसकी पेरवी करके एक गलत कदम उठाया, जिस पे नरेंद मोदी को कहना पड़ा, और म मैं अब आप से तीन राज्यों की बात करूंगी, वो तीन राज जिनमें अभी नवंबर में ही चुनाव हुए थे विर्हान सभा के और भारी बहुमत से तीनों ही राज्यों में कॉंग्रेस ने अपना सिक्का जमाया था, लेकिन अफसोस की बात ये है कि वो अभी लोग मैं राजिस्थान की बात करूं तो 25 में से 25 सीटों पर बीजेपी ने अपनी सत्ता जमाई है, वहीं अगर मदवर्देश की बात करूं तो 39 में से 28 सीटें बीजेपी के पाले में आई है और 36 गड़ की अगर बात करें तो 11 में से 9 बीजेपी ने हासिल की है, कारण क्या रहा होगा कि आपकी सरकार थी, आपको बहुत वक्त मिला था, आप उस बीच जनता के बीच में जा सकते थे, आप अपने विचार धारा बता सकते थे, आपने जीत के लिए आपके पास काफी समय था, आपने टिकेट भी बहुत पहले ही सभी को घोशित कर दिये थे, दिग्विजे सिंग का शाइद एक डेड़ महीने पहले ही घोशित हो गया था, बहुत मेनद दी कि दिग्विजे हर मंदिर, हर मजजद, हर जगां गए, हर घर में बैठे और परसनली वन-टू-वन उन्होंने हर वोटर से बात कि लेकिन फिर भी हार का चीहरा देखना बड़ा, दिग्व लोगों से उस पर बात हुई कि दिग्विजे सिंग जी एक अच्छा विजन डोकुमेंटे क्या हैं, कैसे परेटर बनाना चाहते हैं, किस तरह के एजूकेशन इंस्टूट लाना चाहते हैं, तो उन्होंने जब दस साल थे, तब कुछ नहीं कर पाए, तो अब क्या करेंग कोई रिस्क लेना नहीं चाहते थे, इसमें तो आप सत्यम से पूछे, सत्यम आप ज्यादा जाते थे बाजार मेंबार की, जो कॉंग्रेस है, कॉंग्रेस में बितर घादी कुछ नहीं लगा रहा, क्यूंकि जो कॉंग्रेस हैं, हमेशा सिंग के में आपस में लड़ाई चल हैं, हमेशा सब्सक्राइब की जो कॉंग्रेस की जो कॉंग्रेस को मिली है, एक मातर सीट वो है, नकुल नात की, जो जो मदवदेश के इस वक्त मुख्यमंतरी है, उप्चुनाव दिता विदान सवा का, जिसमें कमलनात ने जीत हासिल कर ली है, कमलनात मुख्यमंतरी है, बीजेपी के, और चूकि चिंदवाडा, स्वरी, कॉंग्रेस के मुख्यमंतरी कमलनात और उनके बेटे नकुल नात, कमलनात की जीत सिल्फ इसले के चिंदवाडा से उनको टिकेट मिला, स्वरी, कि इस विकिन के इस थासिए मैं इसमें बताना चाहें कि इस बार का जो चुनाव था लोग कह रहे थे कि कोई लेहर नहीं है मीडिया भी उस लेहर को उतना नहीं भा पा रहा था जब एक्जिक्ट पूल आए तब लोगों को लगने लागा के नहीं माहौल प्रधानमंती मेरेंद मूदी के फिवर में हैं लेकिन मद्यपरदेश की इस्तितिया इतनी खराब होंग अधिया जब दिगज जो आप मोदी की सुनामी शब ले रहे हैं वाकिज ये सुनामी है के बड़े बड़े दिगज धराशा है हो गए सिंधिया खाननान का कोई वेक्ति हारता नहीं था इनीस सो चौरासी में मादरा सिंधिया ने अटल बहारी वाजपाई को नाकोचा ने उतर भौल में सिंधिया थे जो वड़े कि उतलि ये खानुव लोगर रहे हो तो ये झुनाव से मित बाड़ी थे था हार है ये संधिया आप जो जातिवाद इए त़ुः लोगों तंधिया बोले बड़े सिंधिया जोतर एक संकित मेरे बड़े ओना ने उतिएह उन्ह dzii अब आप हाथ ऐसे चड़ा चड़ा के बात करेंगे लोगों से लोग आपको स्विकार ने करेंगे आप दूसरे निताओं की मिमेकरी करेंगे तो लोग मनुरेंजन के लिए ताली हो जाएंगे और यह वो जनता है जो बंदर के नाच पर भी ताली हो जाए देती तो आप अब आप दो चीजे ते इसका बड़ा भारी असर पड़ा इससे बीजेपी ने मैसेश कनवे किया कि जो पिशड़ा वर गया उसको साथ लेके चल आएंगे और एक महराज के खिलाफे आप आदमी को उतार दिया यह वेक्ति उनके चुनाव में एहम भूमिका निवाता था जो तरह जिद्जी की जो कहना चीज जो राजनितिक नसे हैं उनसे बाकिप था उसका उसने बरफूर फायदा लिया और वेक्ति चुनाव जीता और यह हमारे लोगतंत्र के खूबी है यह हमारे लोगतंत्र का एक बड़ा खूबफूरा चेहरा है कि हां आदमी जीत के सर्ताज हो सकता है ऐसा ही गुना में हुआ लेकिन सबक अब सिंधिया खांगान को सिंधिया परिवार को लेना पड़ेगा अब आप राजे रजवारे नहीं हैं अब आपको लोग सुनने आ मैं आपको बता हूं 2014 के चुनाओं में ननकीं सबाओं में रहा एंकर कम जानता हूं माधुराओ सिंधिया से मेरे बहुत निकश्ष तालुक है अनके में कमसी कर चार या पांश चुनाओ देखे उन्हों में जमीन आशंवान का रहे माधुरा थग एक जमीन जो है गुना श्यूपरी गोलियर के लोग स्विकार नहीं करते थे और दीरे दीरे इनकी स्विकारता कम होती जा रहे थी उसी का दती जाए कि आज उन्हें हार का चेहरा दीखना पड़ा बिल्कुल अब जन्ता वो नहीं रही कि महराज सडकों पर निकलेंगे और जन्ता जी हुजूरी करेगी जन्ता को आता है जनादेश देना अनुरागी बड़े बड़े नाम बड़े नेता शिकस्त खा गया है पूर्वमुक्त मंत्री अरजुन सिंग के बेटे उनकी विरास्ता समान रहे थे आप देखिए उनका हश्र क्या हुआ हुआ है पिछला चुनाव हारे थे इस बार सीधी से अपने घर से ग्रह जिले से वहां से फिर चुनाव हार गए इसका मतलब कि आपकी मतलब एक शेर है कि आपके पैर के नीचे जमीन नहीं फिर भी आपको यकिन नहीं यह वहालत हो रही है और बिलकुल पूरी कॉंग्रेस पे समय फिट बैटता है अजय सिंग जैसा बड़ा नेता आपकी भी मुलाकातिया हुए उनसे सहज आदमी आच्छे वेक्ति हैं लेकिन लोगों ने के अंदर में मंत्री रहे मनमोन सिंग जी की सरगार में बड़ा नाम था बड़े इटके चलते थे अरुन जादर जी नीचे देखते ही नहीं थे उनको भी खामयाजा भुगतना पड़ा आपके उपर जो घमन ढहावी हो गया था आपको इस तो भी बोलते थे लोगों ने आ पता थी कि वीवेक तंखा से तो कमलनाद भी नाराज्ट है उन्हों ने जिसर के कुछ फैसले कमलनाद जी से करवाए उसके बाद तो कोई ने बहुत ज्यादा इंट्रेस्ट ने लिए वीवेक तंखा जी में और सबको मालूं था कि राके सिंग जो बीजेपी के प्रकारिस के राश्ट्रे अध्यक्ष राहूल गांदी ने स्तीफे की पेशकर्श की है और राहूल गांदी दें जिम्हेदारी ली है आटी कुछ जड़ो आप देख रहे हैं दखल न्यूज आप देख रहे हैं दखल न्यूज देखे वाद आपता स्वागत है राहूल गांधी जुनाव खार चुके है राहूल गांधी ने चौकीदार चौर है राफेल पर सवाल उठाए सर्जिकल स्ट्राइक की सबूत मांगे इतना हला किया उसके बावजूद हार देखनी पर देख रहूल गांधी दो जगे से चुना लड़े राहूल गांधी को बहुत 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 अभी विवाद हुआ जैसे ही चैनल के एग्रिक्ट पूल आए बहुत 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 बह पहले सर्वे में आया कि रहूल गांधी आमेठी से चुना उर सकते हैं जिस सबसे वड़ा सर्मा था इसलिए उन्होंने दो जगशे से चुना लगा उन्हों है है तो बता है कि रहूल मालूम था कि उनकी जरहा लुटरों को छा करने के निता करके मनीशंक आ ये टाइबू के निथा ये कभी-कभी इसा बोल देते हैं कि एन चुनाव के समय बोलते हैं जो कॉंग्रेस को भारी पड़ जाता है आप रिपोर्ट करें आप जाते हैं फील्ड में तो लगता है यह बीजेपी की तरफ से लड़ रहे हैं बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे यह कॉंग्रेस को हराने के लिए और बीजेपी को जिताने के लिए एक तुछ सूपारी लेके बैठे हैं मैं एक चीज़ जानना चाहूंगी इसमृति इरानी की पढ़ाई पर एड़ बार सवाल उठाते रही कॉंग्रेस इसमृति इरानी पर कई सारे ज़ाम लगाती रही कॉंग्रेस लेकिन फिर भी कॉंग्रेस अध्यक्ष को हरा कर इसमृति इरानी ने जो जीत हासिल की है आपको लगता है अब उनका नाम स्वान अक्षवा में बीजेपी में लिखा जाएगा आपको स्वार्णी के मृत्य तोहम्रति इरानी तो मौधि की लहर नहिति जो टुफान चलभा था मोधिका उस में इसमृति इरानी को जिताया चेंदरी में बहुत खूबिया भी नजर आए जिससे कारण वो हमेठी में जो उन्हों उठाय कि इस तरह कांधी परिवार का गड़ रही है उसके बाद इतना विकास नहीं हुआ है उस लेवल पर विकास होना चाहिए तो विकास नहीं हुआ है उस विकास को पाने के लिए प्रधान मंत्री चुनता था लेकिन इस बार एक प्रधान मंत्री ने कई सारे सांसत बनवा दिए चाहे इसमर्ति इरानियों एक प्रधान मंत्री ने पूरा का पूरा नजर्या बदल के रख दिया पहले सांसत जिता कर लाते थे प्रधान मंत्री बनाते थे अब प्रधान मंत्री ने ये बिल्कुल ठीक कहा सर ने कि प्रधान मंत्री ने सांसत बनवा दिये जैसा कि हम साधी प्रग्या पर ही रेखें साथी प्रग्या का वोट नहीं दिये गए डिये गए निरेन मोधी को फर यह सालों से यह यहां पर पर इनकी पेक्टिरिक अभी आपको याद हो एक यात्रा हम चुनाव के दौरान कर रहे थे और बाइपास से निकलने के बजाए मैंने का गाड़ी को गुना शेहर में से निकल लिए मालूप पड़ेगा कि हम महाराजा जुदर सिंध्याजी के लाके में अगर आप गुना की सड़कें देख लें करते हैं भाशन बड़े लच्छेदार देते हैं सिंध्याजी मैं इनके वह यालोचक नहीं हूं लेकिन जो साफ है वो कहना पड़ेगा मैं बीजेपी के लोग अगर गलत करें तो हम उनकी भी आलोचना करते हैं एक चीज़ और बताओं इस चुनाओं की जो बड़ी खुब अगले दिन से कहा कि मैं चाय वाला हूं मुझे इस पे घर्व है और उसके बाद आप देखो चाय चौपाल चुनाओं में शुरू हो गई है चाय पे चर्चा शुरू हो गई है और मुधी ने अपने आपको चाय वाला बना दिया इस बार राहुल गांदी ने गलती की कि मुधी ने जब कहा कि मैं चोगीदार हूं तो उन्हों ने उसके आगे चोड़ लगा दिया और जबरदस्ती एक ऐसा शब्द जिसमें कॉंग्रेस परिवार पूरी तरह से खुद है व्यक्ति को भी व्यक्ति से हमारी राज़ द्रह सकते हैं पत से नहीं सकते जब इनो परधान मंत्री को चोड़ कहना शरू किया तो इनका लेकिन उनको लेके मद्दपरदेश में जब बीज़ेबी की सरकार थी शिवराज सिंग चौहान ने केंपेंड लॉंच किया कि बस करो महाराज अपना नेता तो शिवराज ये भी नेगेटिव केंपेंड था इस पर संगने आपति जताई थी और ऑखाता कि इस तरह केंपेंड होना चाहिए और जाएगा और वहां से सारे लोग कहेंगे नहीं राउल जी आपकी आउशक्ता है आपके बिना तो कॉंगर्स चली नहीं इतनी बड़ी हार हुए जवर्दस हार हुए इसके बाद रिख्राइंक बनता है कि इस इक चीज और युदो सहते तो ब्रॉर्फम करता है श्री पर्फिक नहीं पर्फिक करने का इंद्रा गांदी इसे प्रवावेथ नहीं होता कि आप एक आप मुदी करने का रूप रप्ला तो आपके बीतर का एक्टर ने वो जागरत हो सकता है से लेकिन मतदाता बड़ा चतुर है मैंने तो यह देखा है शिपाली जी कि कई कई बस्तियों में आप आप भी चुकी फिल्ड में खूब रिपोर्टिंग की तो आपको पता चलता हुआ कि साब आज कंबल बटे महले के म मतदाता बहुत चदूर है आप आज हम जिसकी बात करें जनादेश की जनता जन का आदेश बहुत शक्तिशाली है भारत की जनता और उसे क्या फैसला करना है उसे समझ के करते हैं पहले घरों में जाके कंबल बाटाते थे चुपचाप अधेरी रात में कुछ नोट भी कि अपने वोट पर आपको आदेश देती है तक मैं एक चीज और जानना चाहूंगी आपसे कि आपने बहुत रिपोर्टिंग कि आप फील्ड में रहे लोगों ने दिग्विजय सिंग को को सा कॉंग्रेस की सरकार थी मधिप्रदेश में क्या वजा रही क्यों नहीं वो वो सब्सक्राइब करें लेकिन उसके बाद जो किसानों के जो दिखाय जा रहे थे कि अधर मुक्रमाति सिर्वासिंग चौहां ने रिपा कि ये तो ऐसे तेका जा रहा है पर देखा गया तो उनमें पता चला कि किसानों के रिपाद में नहीं हुए थे जब बैंक को पैसे नहीं जाएंगे तो इस वायदे कि पूरे हुए नहीं दिखे तो इस बड़े ये वह सकती है किसान का कर्जा माफ किये जाएगा हर किसान का कर्जा माफ किये जाएगा कि हमारे इफ एंड बट होंगे उसमें लेकिन किन्तू परंतू होंगे और उस हिसाब से हम कर्जे को माफ करेंगे तो जब सत्यम जो कह रहे हैं उसमें बात में बड़ी दम है कि और शिवराज सिंग ने भी उसको अपने तरीके से टेक्निकली उठाने की कोशिश किये बैंक करें करें कि आप अपने अपने पर्दान मंतरी ने भी आरूप लगाए कि मद्श्या शायर होता है करोणा रूपया पकड़ा जाता है यह सचा ही है कि हर काम के लिए पैसे का लिन दिन हुआ बड़े पेमाने पे तबादला खाली नोंने का था कि हम आप विवस्ता ठीक करे आप अपने मापूल अधिकारियों को दाइबाय कर सकते थे आपने तो थोखबंद सारे घर के बदल डालूंगा टाइप से तबादे शुरू कर दिए उसका भी बहुत बड़ा खामे आ जाए इनको बहुत नपादा फिर इन्होंने जो मंचों से अधिकारियों कर्मचारियों अब आपके खिलाफ हो गए सारे के सारे जो बाद में किसानों को समझ में आई कि हमारे साथ धोका हो गया है और उन्होंने सिरे से नकार दी कॉंग्रेस अन्वाल सर मैं आपसे एग चीज़ जानना चाहूंगी कि जब ये लोगसभा चुनाओं की शुरुवात हुई तो एक जहरीली और गंधी राजनीती मंचों से शुरू हो गई लोगों ने अनरगल बयान देना शुरू कर दिये उसमें चाहें आजम खान हो जैपरदा के खिलाफ उन्होंने बहुत गंदा बयान दिया था जो शब्दों को दराया नहीं जा सकता रावी गांधी ने प्रधान मंत नतीज़े आ गए हैं इस पर हम बात जरू करते हैं लेकिन अब हम भी यह कह सकते हैं हुआ तो हुआ हुआ तो हुए जन्ता ने भी ही कह सुखती है उस पर एक शब्द है किर की होती है वहा उससे आपको अब होते हैं लोग याद रखा जाएगा गंडे बोल के लिए याद रखा जाएगा बड़्भुले पन के लिए यह चुनऊ याद रखा जाएगा आरोप पृतियारूप quick के लिए चुनाओ याद रखा जाएगा a lies a जाएगा गड़े माफ नहीं कर पाऊंगा तो ये सबसे बड़ा उधारण है कि हम अपने सबसे निमने इस तर पर कैसे जा सकते हैं राज दीती में से इसलिए कि शायद हम जीट जाएं हमको कुछ वोट जादा मिल जाएं इसलिए हम सही बात नहीं कहेंगे हम गलत बात कहेंगे हम बात को इस अं ट्रशकों सादवी प्रग्या उ्जेन महातालबाबा के दर्शन करने पहुंची है उनका शुक्रियादा करने पहुंची हैं त्रषम कर रही है रही है अनृओ जी एक चाईज और इतना सभगया जीत मोदी की है पाकिस्तान पर प्रबकुं स्ट्राइक की बात यह को दीकिर के स्वाल करते हैं तो दूसरा का लाब भी ली लेगा उसने जो किया है मुदी पे भी आृट लगे कि साथ मुदी शाये का इस्तिमाल किया currently कुश ऐब सेंब्रकें के हूं T तो पर पुन नहीं देखिए कोंग्रेस की सर्जिकल स्टाइक मनमौन सिंग की जमाने में च्छे सर्जिकल स्टाइक वी ऐसी खबरे आई थी उसके बाद एक आटिया गई गई गरे मंतरा नहीं जवाब दिया कि हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं किसी सर्जिकल स्टाइक का उ लगये पादेर हुआ सना होताạnhहि इसमें बढ़ चटके कि तुमने यह किया ह् the moralal baje m का नहीं हुआ अब मालुम पड़ा के आज भी चालीस से पेंतालीस अतंकवादी अस्पतालों में पाकिस्तान में अपना इलाज करा रहा है जो मरे वो तो मर गए उसके बाद अजर मसूद की क्या इस्टिती हुई है अंतराश्टी इस तर पे मुदी ने दवा बनाया गेरा आ पानी रोका और टमाटा रोके उतने में तौबा तौबा होगए इसाइए पूरा का पूरा संचालित करता है पाकिस्तान की सेंगतिविटी को राजनीटी को आइसाइए के अफसरों की पत्नियां लाखों करों के जेवरात पेंती है बड़े-बड़े मेहलों टाइप के गर में वहां रहती है बूलों के इटम बम चलाएंगे हमारे उपर जिनका सब कुछ बरबाद हो जाएगा अगर हमारे यहां से बड़े-बड़े-बड़े यह सचा ही है हमारे यहां से कहना चाहूंगी 2014 में जब मोधी जी आए और वो पूरे विश्रका ब्रहमर जब कर रहे थ लोगों ने बहुत सवाल खड़े किये थे कि नरेन मोधी को घूमने का शौक है और वो विदेशों में घूम रहे हैं और सरकारी पैसे को बरवाद कर रहे हैं यह तक का गया था कि नक्षा लेकर बैटते हैं दुनिया का कि कौन सा देशे में कहा जाना है मुझे और लेकिन उसका जवाब जब पाकिस्तान ने सिर्फ पुल्वामा पे हमला किया तो नरेन मोधी ने बता दिया कि वो विदेश में हर देश में घूमने जाते थे या दोस्ती बढ़ा रहे हैं और आपको बताओ आँ अनुराग जी कि जैसे ही रुजहान आना शुरू किये थे सबसे प जाना है चाहरा था वो पाकिस्तान की आपने बात की पाकिस्तान की इस्तिती की मिश फैवाइड ने हम ने तांए तो घूब हमाब भर नियोश बनी है तो हमारे यहां। तो जो रुकों और ठोकों की निती है जिस पर अमल किया मोदी साब ने उसके लिए उनको साथ लोग हमको अगर इसमें गोदी मीडिया भी गए तो अभी को या पती नहीं कि उन्हाने अच्छा काम किया देश में शांति सुकून बना रहे और पड़ोसी से या तो मितरता रहे है या उसको सबक सिखा दिया जाए तब ही हम ठीक से जी सकते हैं तो मोदी साब ने जो इस्टेंड लिया पूरा देश उनके साथ है और जिस प्रचंड बहुमत की आप बात कर रहे हैं यह प्रचंड बहुमत भी मुझे लगता है इसलिए मोदी साब को अलगावादियों को सुरच्छा देके रखी थी जो हमने रार रूपर करते थे उस पर उन्होंने थोड़े सी रोक लागा दी थोड़ी क्या बहुत साही रोक लागा दी जिसके बाद पासरवादी कम हुई इसके बाद उन्होंने पाकिसान का बुनदान करना बंद कर दिया आप वह अपनी आप देख रहे हैं दखल न्यूज आप देख रहे हैं दखल न्यूज प्रिक के बाद आपता स्वाधत है और अब घुम कर हम फिर मद्रवदेश में आते हैं और मद्रवदेश में उन्तीस में से अथाइस सीटें लोग सभाचुनाव में बीजेपी ने हासिल की हैं बार बार सवाल उटते रहे हैं कमलनाथ सरकार कितने दिल की विजेवर्गिये के बहुत सारे बयान आए कभी वह कहते थे कि वीजबाइस दिन की सरकार है भी की नहीं लोग सभाचुनाओं के बाद हम गिरा देंगे बहुत कमजोर पाय पे खड़ी है कमलनाथ सरकार क्या लगता है अब क्या हालात बनने वाले हैं मद्रवदेश में जो बीजेपी को बहुमत मिले है जिस तरह का इसके बाद यह सरकार आिस्ठेर होगी क्योंकि यह बी लंगली सरकार है इसके पास बहुमत नहीं है बहुमत इनको लेना पड़ा है समाजवादी पारटी का एक मदद मिली दो कि इननों मदद इन भाफ काम लारा इन नाराज ऑगा और डिन नाराज जिसको मंतरी से बनाएं तो बहुत के तमाम सारे विदायक जो बहुत पीछे हैं जिनको कमलाज जी कहीं गिंती में नहीं लेती हैं वह संपर्क पर रहते हैं। केलाश वीजेवर्गी जिस जब यह कहा गया था कि कमलनाथ जी का जो कहना है कि 22-23 सीटे हम जीतेंगे तो इस बात तो जनता ने बड़ी गंभीता से जीतेंगे नहीं जीती आप एक सीट जीत पाई सिर्फ अपने बेटे की मनें कमलनाथ इतने अक्षम मुक्मंत्री थावित ह तो आप कहे रहे हो कि हमने 83 वादे पूरे कर दिये सब कर दिया और किसानों का कर्जाम आप कर दिया फिर भी लोगों ने आपको नकार दिया आप बमश्किल अपनी सीट अपने बेटे की सीट बचा पाए आप अपने सबसे बड़े सहयोगी आपके इस्टार पर चार एक ज होने वाली है जिससे सबसे आदा संकट का सामना कमलनाच जी को करना पड़ेगा और बीजेपी कोई मजे लेने का मौका छोड़ने वाली नहीं है कांटिलाल भुरिया जिस सीट भीछाड़क आप दखें yea कि मुश्किल लगता है कि जिस तरह से भॉपाल भार्गों ने बयान दिये हैं कि हम फ्लोर टेस्ट कराने की बात नहीं हो रही है लेकिन वह बात उसके पीशे कहीं बीजेपी की जो दबी इच्छा है वो यही है कि फ्लोर टेस्ट हो एक बार और चीजे माकूल हो जाए लेकि लौन की सरकार किरणा कि जाए क्योंकि बीजेपी की साथ विदायकों की कमी है कि इनके दो की कमी थी तो इसलिए अब बीकिना काटिजेपी दना किलना चाहती है और सब कुछ circular को गिले आ पाता 끝나क्ता है कि नहीं फैसल गिरिये ने सीपे एंडिये के पास है यूपीए बावन और अन एक सो तीन सीटों पर है और अब जनादेश सामने है प्रधान मंत्री के पत पर नरेन मोदी को दुबारा सराखों पर जन्ता ने बिठा लिया है फिलहाल चर्चा यहीं समाप करते हैं आप देखते रहें दखले आप देख रहे हैं दखले उल